नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप जल्दी से अपने नाखून किस प्रकार बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। क्या आपके भी नाखून नहीं बढ़ रहे हैं? और अगर बढ़ते हैं और वो टूट जाते हैं तो आपको काफ़ी परेशानी होती होगी। आप चाहते हैं कि आपके नाखून बड़े हों और आप उन पे नेल पेंट आराम से लगा सकें। अगर आप ऐसा चाहते हो तो मैं आपको सिर्फ एक ऐसा घरेलू तरीका बताऊंगी जिसके इस्तेमाल से आप अपने नाखूनों को बड़ा कर लेंगे। नाखूनों को बड़ा करने के लिए आपको चाहिए एक प्याज। आप प्याज की मदद से अपने नाखूनों को बड़ा कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे हैं कि मैंने अपने नाखून क्यों नहीं बढ़ा रखे। मैंने अपने नाखून इसलिए नहीं बढ़ा रखे क्योंकि मेरे एक छोटी सी बेबी है, पर मैंने अपने नाखूनों पर इस उपाय को लगाकर देखा है। मैंने ये ट्राई करके देखा था तो मेरे दो दिन के अंदर अंदर ही नाखून बढ़ने लग गए थे। आपको सिर्फ करना क्या है कि आपको प्याज का रस निकालना है। आप इसे मिक्सर में पीसिए। जब आप इसे मिक्सर में अच्छे से पीस लोगे तो इसमें एक हल्का सा पानी डालकर आप इसे मिक्सर में पीस लीजिए और इसका पेस्ट बना लीजिए। और इसको आप सप्ताह में दो या तीन बार आप इसे अपने नाखूनों पर लगाइए। अगर आप फ्री हैं तो आप एक प्याज लेकर अपने नाखूनों पर इसको रगड़ लीजिए, इससे आपके नाखून जल्दी बढ़ने लग जाएंगे। इसके अलावा आप नारियल के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल के तेल से भी आप नाखून को बहुत जल्दी बढ़ा सकते हैं। या फिर आप जैतून का तेल भी ले सकते हैं, इससे भी नाखून जल्दी बढ़ने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। इसके अलावा जब भी आप ये सोचते हो कि आपको अपने नाखून बढ़ाने हैं तो आप आपको अपने नाखूनों पे डेली नेल पेंट लगाकर रखना होगा। उस नेल पेंट लगाने से आपके नाखून थोड़े सख्त होंगे। इससे क्या होगा कि आपके नाखून बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें कि आप इस पर नेल पेंट हमेशा लगा कर रखें अगर आप नाखून बढ़ाना चाहते हैं तो। वैसे तो नाखून बढ़ाना अच्छी बात नहीं है, स्वास्थ्य के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है, पर जिन्हें नाखून बढ़ाने का शौक़ है वो अपने नाखून बहुत ही आसानी से बढ़ा सकता है सिर्फ इस घरेलू उपाय से। तो ये थी मेरी एक छोटी सी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।